नमस्कार, आज हम व्याकरण प्रारंभ करते हैं। संस्कृत व्याकरण की शुरुआत माहेश्वर सूत्रों से होती है। सूत्र चौदह है, जो आपके सामने है। देखो, आज से जो भी व्याकरण की वीडियो आ रहे हैं, उनमें से जितनी भी पीडीएफ है, वो सब आपको कॉपी में लिखने हैं। तो माहेश्वरी सूत्र चौदह है, जिसमें अ उ ण ऋ क एंग अयौच हयवरट लण यमंगणनम झ भय घड़ धस जब गड़ दस खफ छठ थ चट तव कपय सससर हल। ये पूरी वर्णमाला है जो आजकल हिंदी और संस्कृत में चलती है, वही वर्णमाला है, लेकिन इनका क्रम उच्चारण स्थान के अनुसार और उनके वर्ग क्रम के अनुसार थोड़ा बदल दिया गया है। संस्कृत व्याकरण में कुल सैंतालीस वर्ण, जिनमें से पहले तो स्वर देख लें कि स्वर कितने हैं। तो स्वर ह्रस्व स्वर पाँच है, अ, ई, उ, री और ऋ। दीर्घ स्वर आठ है, आ, ई, उ, री, ए, ऐ, ओ और औ। इस प्रकार कुल स्वर हो गए बारह। व्यंजन है जो कुल तैतीस हैं। क वर्ग क वर्ग जिसे संस्कृत में कु कहते हैं, क वर्ग में पाँच वर्ण है, क, ख, ग, घ, ग। च वर्ग में पाँच है, च, छ, ज, झ, ञ। ट वर्ग में भी पाँच, ट, ठ, ड, ढ, ण। त वर्ग में पाँच, त, थ, द, ध, न। और प वर्ग में पाँच, प, फ, ब, भ, म। चार वर्ण जिन्हें अंतस्थ कहते हैं, जिन्हें प्रत्याहार के सूत्रों के हिसाब से यण वर्ण कहते हैं। यण वर्ण यानी कि य, र, ल और व, य, र, ल। दूसरे हैं ऊष्म वर्ण, जो भी चार है, श, स स, ह, इन्हें सल प्रत्याहार कहते हैं। अब मैं एक बार देख बता दूं पुनः, माहेश्वर सूत्र, इनसे प्रत्याहार बनाए जाते हैं। प्रत्याहार क्या है कि यह इस सूत्र में दिए गए क्रम है, उसके अनुसार मान लो जैसे कि स्वर कौन कौन से हैं, तो सीधा सा कह देते हैं अच। अच का मतलब इस सूत्र में देखो स्टार्टिंग में अ लिखा हुआ है और फिर चौथे सूत्र के लास्ट में लिखा है च। तो अ से लेकर के च के बीच में जितने भी वर्ण हैं वो हो गए स्वर। और अ च इसको मिला करके कहते हैं अच, तो यह एक प्रत्याहार है। तो प्रत्याहार में जो पहला वर्ण और अंतिम वर्ण होता है, उन दोनों के बीच में जितने भी माहेश्वरी सूत्र में वर्ण है वो सारे माने जाते हैं, हैं? अब जैसे अपन ने अण का मान लो तो अण में अ और ण के बीच में अ ई उ ण है। अगर अपन अक कहते हैं तो अ ई उ री री और क आएँगे। ध्यान रखें कि माहेश्वरी सूत्र के सूत्र जो चौदह है उसमें सबसे प्रत्येक सूत्र का जो लास्ट वर्ण है उसको अपन प्रत्याहार सूत्रों में गिनते समय उन वर्णों में शामिल नहीं करेंगे। जैसे अगर अपन अक वर्ण मान लो कि भाई अक प्रत्याहार है तो अक प्रत्याहार में कौन कौन से वर्ण आएँगे, तो उसमें लिखेंगे कि भाई अ, अब दो सूत्र है अ ई उ ण री री क, अ से लेकर के क तक। तो अ से लेकर के क तक, तो यहाँ पर इसमें अ ई उ ण नहीं, जो ण नहीं, अ ई उ ण के बाद में जो है ना, ये अंतिम पहले सूत्र के बाद में जो ण है इसको इसमें शामिल नहीं गिना माना जाता है। तो प्रत्याहार में हमेशा यह है कि माहेश्वरी सूत्र का प्रत्येक सूत्र है उसका अंतिम वर्ण वो प्रत्याहार सूत्रों के अंदर उसकी गिनती नहीं होती है। यानी कि जब अपन कहते हैं कि जैसे अण में कौन कौन से वर्ण में है तो अ ई उ, अक में कौन कौन से हैं अ ई उ री री, ऐसे के ऐसे अच में कौन कौन से हैं कि अ ई उ री री ए ओ आई और औ। ऐसे और भी जैसे जितने भी अपन प्रत्याहार बनाएँगे तो उसमें हमें यही ध्यान रखना है कि प्रत्याहार का जो सूत्र हमेशा प्रत्याहार सूत्र दो अक्षरों का ही होगा, जिसमें पहले अक्षर और अंतिम अक्षर, पहला और दूसरा अक्षर है, उन दोनों के बीच में माहेश्वरी सूत्र में जितने भी वर्ण आते हैं वो सारे उसके अंदर माने जाते हैं। अब जैसे इसमें देखो मेरे लिखा हुआ है ना, ये क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, इसके आगे देखो मैंने कॉलम में बना करके लिखा है। अब जैसे क च ट त प, क च ट त प लिखा हुआ है, तो इसमें मैंने नीचे लिखा है चर। तो यहाँ पर ये चर क्या है कि चर प्रत्याहार है। चर प्रत्याहार कैसे कि यहाँ देखो अपन माहेश्वरी सूत्र में जाएँगे तो यहाँ देखते हैं कि च कहाँ लिखा हुआ है, तो ख च ग्यारह नंबर सूत्र में लिखा हुआ है ख फ छ ट त च। तो यहाँ से लेकर के र कहाँ है, स स स और र। तो यहाँ तक इनके बीच जो भी वर्ण आते हैं वो चर प्रत्याहार में आ गए। वैसे के वैसे ख, तो ग्यारहवें सूत्र के स्टार्टिंग में ख है और इसके अंत में वह है, तो ख और वह के बीच में जितने भी वर्ण आ गए वो सारे इसमें माने जाएँगे। तो प्रत्याहार क्या है कि यह अपने <clears throat> व्याकरण व्याकरण का सबसे प्रमुख उद्देश्य होता है कि अब किसी भी बहुत बड़ी चीज़ को छोटे से में समा देना, छोटी से वाक्य में पूर्ण कर देना। तो अब जैसे मान लो मैंने कह दिया अल, अल का मतलब क्या है कि पूरी वर्ण आ गए, क्योंकि देखो पहले सूत्र का पहला अक्षर अ है और चौदहवें सूत्र का लास्ट अक्षर ल, यानी कि अ और ल के बीच में जितने भी वर्ण हैं वो सारे के सारे क्या हो गए, अल प्रत्याहार में आ गए। तो अल का मतलब क्या है, सारे के सारे वर्ण। अब वैसे के वैसे मैंने अगर अच का है तो अच का मतलब है पूरे के पूरे स्वर, और वैसे के वैसे मैं अगर हल कहूँ तो हल कहाँ है तो पाँचवें सूत्र का पहला अक्षर ह है और चौदहवें सूत्र का अंतिम अक्षर क्या है, ल। तो उस ह से लेकर के यहाँ तक ल तक जितने भी वर्ण हैं वो सारे के सारे इसमें आ गए। तो वो कौन कौन से हैं कि वो सारे व्यंजन हैं। अब ये माहेश्वरी सूत्र और प्रत्याहार हमें बहुत ध्यान से पढ़ने होंगे। संधि पूरी की पूरी इन्हीं पर आधारित है। संधि के सारे सूत्र है जो माहेश्वरी सूत्र पर आधारित है या प्रत्याहार पर आधारित है। जब तक आपको पूरे माहेश्वरी सूत्र याद नहीं होंगे और आपको जब तक प्रत्याहार कैसे बनते हैं वो नहीं पता होंगे, तब तक आप ढंग से संधि नहीं कर पाएंगे। तो अब पहला कार्य है कि हम अपने आपको इस अपनी पुस्तक में ये सारे वैदिक व्याकरण, सॉरी वैदिक व्याकरण क्या, माहेश्वरी सूत्र पूरे के पूरे उतारने हैं, ठीक है। फिर इनके इनसे प्रत्याहार कैसे बनते हैं वो अपने को लिखने हैं। प्रत्याहार कुल बयालीस है, आप अपनी मर्जी से नहीं बना सकते। वो प्रत्याहार कुल कौन बयालीस कौन कौन से हैं वो भी आपको एक दो दिन में बता दूंगा आगे वाले वीडियो में। लेकिन बनते कैसे हैं ये आप थोड़ा ध्यान से देख लें, एक बार वापस से इस वीडियो को गौर से सुन लें।